प्यारे पशुपालन के अभ्यर्थियों, आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है और ये जानकारी है आपकी भर्ती को लेकर कि आपकी जो pashudhan sahayak नाम से पहले जो पद था lsa, अब इसको नाम चेंज करके रखा गया है पशुधन निरीक्षक। ठीक है, इसकी जो भर्ती है इसके बारे में आज आपके साथ चर्चा की जाएगी कि आपकी भर्तियां कब कब हुई है, कितने कितने पदों पे हुई है और अब कितने पदों पर पशुधन निरीक्षक की भर्ती होने जा रही है। तो आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि यह वैकेंसी 2016 में इसकी वैकेंसी हुई थी अपने pashudhan sahayak की, नामकरण चेंज हुआ है अभी 2023 में। तो अपन जो बात करते हैं 2016 से इसको उठाते हैं कि जो pashudhan sahayak की भर्ती हुई थी 2016 में, 2016 में इसके जो पद आए थे 2016 pashudhan sahayak, pashudhan sahayak एक इसकी वैकेंसी आई थी, एक इसकी वैकेंसी आई थी 2018, 2018 pashudhan sahayak, pashudhan sahayak. फिर इसकी वापस वैकेंसी निकली है, फिर वापस इसकी वैकेंसी निकली थी 2022 में pashudhan sahayak. अब इसकी जो वैकेंसी निकलेगी, अब इसकी जो वैकेंसी निकलेगी 2024 में ना, अब इसकी जो वैकेंसी निकलेगी 2024 में, और इसका नाम चेंज हो गया पशुधन निरीक्षक, पशुधन निरीक्षक। आप देखो इस सभी वैकेंसी का गणित समझते हैं एक ही बार में ना। जो 2016 में pashudhan sahayak की वैकेंसी हुई थी तो वो वैकेंसी हुई थी 1585 पदों पर। कितने पदों पर हुई थी? तो वो हुई थी 1585 पदों पर। सीधी भर्ती थी, जिसके पास वेटनरी का डिप्लोमा था उसने इस परीक्षा को अटेम्प्ट में दिया और जो क्वालिफाइड हुए थे वह pashudhan sahayak बन भी गए और अच्छे से उनकी नौकरी भी चल रही है। जो 2016 के बाद वापस इसकी जो वैकेंसी आती है वो वैकेंसी आती है 2018 में, और 2018 में जो वैकेंसी आती है ये आती है 2077 पदों पर। जो 2018 में pashudhan sahayak की वैकेंसी आई थी वो आई थी लगभग 2077 पद थे। जो 2077 पद थे इसके बाद वापस वैकेंसी जो रिलीज की गई वो की गई थी 2022 में, और 2022 में लगभग आई थी 1136 पद। 1136 पद पर वापस वैकेंसी आई थी 2022 में, जिसका एग्जाम हुआ था 2023 को।
इनका जो एग्जाम कंडक्ट कराया था राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने। यह देखो पहली वैकेंसी 2016 की है, फिर बाद में 18 की है, फिर बाद में 22 की है। तो यहां पर देखो दो साल के गैप के बाद वापस वैकेंसी आई और यहां पर गैप लग गया चार साल, यहां पर गैप लगा है चार साल। अब चार साल का यहां गैप लगा है और वापस यहां पर आ गया है दो साल। तो अब की बार वापस दो साल पे किस लिए वैकेंसी आ रही है, तो इसकी जानकारी लिए आपको नॉलेज होना चाहिए कि अभी जो बजट पेश हुआ है, राजस्थान का जो बजट पेश हुआ है, इसमें लगभग 525, लगभग 525 पशुधन निरीक्षक या जो अपन इसको ऐसे बोल सकते हैं जो पशु उपस्वास्थ्य केंद्र हैं, जो गांवों में हॉस्पिटल होता है पशुओं का, उसके पद सृजित किए गए हैं कि 525 तो हॉस्पिटल इसके बनाए जाएंगे। अब हॉस्पिटल बनाए जाएंगे, उप स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाएंगे, तो वहां पर कुछ ना कुछ डॉक्टरों को भी बिठाया जाएगा, कुछ जो LSI है उसको भी बिठाया जाएगा। जो नए जिले बने हैं, नए जिले बने हैं और उनमें भी नई ग्राम पंचायतों का जहां पर सृजन हुआ है, तो कुछ नगर पालिकाएं भी बनी हैं। तो जहां जो पहले उप स्वास्थ्य केंद्र थे, अब वहां के हॉस्पिटल भी तो वहां क्रमोन्नत होंगे, वो भी क्रमोन्नत होंगे। तो जैसे ही हॉस्पिटल फर्स्ट ग्रेड श्रेणी में क्रमोन्नत होता है तो वहां पर दो LSI लगाए जाते हैं, जो पहले नाम चलता था LSA का, तो वहां पर भी पशुधन निरीक्षक लगाए जाते हैं। और जो नई पंचायतों का निर्माण हुआ है, नगर पालिकाएं बनी हैं, वहां पे भी उप स्वास्थ्य केंद्र और पशु स्वास्थ्य केंद्र भी वहां पर निर्मित है, वहां बन रहे हैं। और वहां पर भी आपकी सीटों का जो वैकेंट रहेगा तो वहां पर भी नई पद हैं वो सृजित किए जाएंगे और एक बड़ी पशुधन निरीक्षक की एक वैकेंसी की जाएगी। तो इस वैकेंसी का ध्यान रखना, जहां तक संभावना है, जहां तक संभावना है 2024 में इसकी वैकेंसी आएगी। 525 पद तो डायरेक्ट दे दिया, बजट में प्रस्तावित, बजट में प्रस्तावित केवल पशु वाले की जो पशु उपस्वास्थ्य केंद्र है इसकी केवल एक क्लियरिफिकेशन दिया है कि 525 बनाए जाएंगे, बाकी कोई भी एक भी वैकेंसी के लिए इसमें क्लियरिफिकेशन नहीं दिया कि किसमें कितने पदों पे भर्ती होगी। और एक इसमें 525 तो ये हो गए, और एक जो नई पंचायतें नगर पालिकाएं ये बनी है, यहाँ पे भी नए पदों का सृजन होगा। तो 525 तो ये, और जो नए जिले और नई पंचायतें और जो नई नगर पालिकाएं वहां पर भी नई पदे लगभग अपने 500 से लेकर 700 से ज्यादा पद वहां पे भी सृजित होंगे। लगभग एवरेज चलेगा लगभग 700 पदों का कि वहां पर नए पदों का सृजन होगा। तो 500 ये और 700 नए पदों का सृजन। और अभी वर्तमान में लगभग 500 प्लस पद वैकेंट चल रहे हैं, खाली चल रहे हैं। तो अपने टोटल वैकेंसी कितनी बन सकती है? 500 तो अपने प्रस्तावित बजट की, 500 है प्रस्तावित बजट की, प्रस्तावित बजट इसकी है 525 525 पद। नए जिले, नई नगरपालिकाएं, नई नगरपालिका, नई ग्राम पंचायत, नई ग्राम पंचायत मुख्यालयों पर मुख्यालयों पर नए पदों का सृजन। लगभग लगभग 700, ठीक है, लगभग 700 पदों का सृजन हो रहा है। बात करें वर्तमान में, वर्तमान में पशुधन निरीक्षक के निरीक्षक के 500 प्लस पद रिक्त चल रहे हैं, रिक्त चल रहे हैं, ठीक है। तो अब टोटल पद कितने हैं? 500, 700, 1200 और 500, लगभग लगभग 1700, यानी एक एवरेज वैकेंसी निकलेगी पशुधन निरीक्षक की, तो वो लगभग 2000 पदों तक इसकी वैकेंसी जाएगी। क्योंकि ये सारा का सारा देखो आपको क्लियरिफिकेशन दे दिया है कि ये इसका एक प्रस्ताव चल रहा है और इस प्रस्ताव को जल्द ही अनुमोदन मिलेगा और अनुमोदन मिलने के बाद तुरंत ही राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा विज्ञप्ति जारी की जाएगी और इसके लिए जो योग्यता रखी जाएगी, जिसने वेटनरी डिप्लोमा कर रखा है तो वो आज से ही तैयारी शुरू कर दे और जुड़े रहे उत्कर्ष के साथ। धन्यवाद।